यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ पर टहलने लग गए और तभी तेज रफ्तार आ रही और नियंत्रित रोडवेज बस ने इन सभी को कुचल दिया सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे पुलिस ने घायलों को इलाज में भरती करवाया है और शवो को पोस्ट माटम के लिए भेज दिया गया है और फिलाल पुलिस घटना की जाच मिजूट गई है यहाँ पर आपको पता दे कि एक तेज रफ्तार बस की कहर की वज़ा से 9 चात्रों को इसका कहर देखने को मिला इसमें से आपको बता दे कि मौके पर ही 7 चात्रों की मौत हो गई है जबकि दोकी हालत गंभीर बनी हुई है जिनने PGI रेफर कर दिया गया है और यहाँ पर इनका इलाज चल रहा है झाल